नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे wipro stock के बारे में। विप्रो ही नहीं, जितने भी आईटी के स्टॉक हैं सभी आईटी स्टॉक इस समय देखें तो अंडर परफॉर्म ट्रेंड करते दिख रहा है। विप्रो में मेरे क्या व्यूज हैं, रिसेंट के क्या न्यूज हैं, इसको समझे। इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से Account Opening करेंगे। पिछले सिक्स मंथ में स्टॉक की तेजी ओनली सेवन परसेंट नहीं रही थी, ये तेजी जो है ठीक ठाक रही थी और लगभग ट्वेंटी परसेंट के ऊपर की रही थी, लेकिन यहाँ से इस करेक्शन के बाद का तेजी आपको ओनली सेवन परसेंट का दिख रहा है। एक बड़ी खबर इस समय इस स्टॉक के रिगार्डिंग जो ट्रेंड होते दिख रही है वो यहाँ पे देखेंगे कि विप्रो ने सेंटर ब्रेन रिसर्च के साथ कोलैब करा है। Hosted Indian Institute of Science IISc. The partnership will focus on harnessing the power of AI, artificial intelligence, machine learning and big data analytics. और इससे पहले देखेंगे तो ट्वेंटी फोर्थ को कंपनी ने नॉर्थन यूरोप के साथ अपॉइंटमेंट करा था। Wipro Limited announce that appointment of Sharad Chand as regional head and managing director of Northern Europe. Europe के अंदर कंपनी ने रीजनल हेड को अपॉइंट करा। इसके अलावे टेक्निकल ट्रेंड देखेंगे तो अंडर परफॉर्म पास्ट थ्री मंथ से जो डिलीवरी है वो बेटर दिख रही है। आज के वॉल्यूम 29 लाख के नॉमिनल वॉल्यूम। और अगेन मैं कहूंगा कि इस समय जो wipro stock है ये बाइंग जोन है, ये पूरा बाइंग जोन है 380 से 440। इस जोन में धीरे धीरे एकुमुलेट करें, जहां आप 550, 620 और 740 जैसे लेवल्स जो कि ऑल टाइम हाई का है, इन तीन लेवल्स को आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। टेक्निकली जब तक इस लेवल को ब्रेकडाउन नहीं करे तब तक वीक नहीं है। डेली टाइम फ्रेम के ट्रेंड को भी देखेंगे तो डेली शॉर्ट टर्म निगेटिव है। शॉर्ट टर्म अगर लॉन्ग करना है तो मिनिमम 470 को ब्रेकआउट करने दें, या फिर कहां तक गिरता है रिटेस्ट करके एक ब्रेकआउट का वेट करेंगे। ओवरऑल ट्रेंड वीक दिख रहा है।